ਔਰ ਭਾਈਜਾਨ ਵੇਖ ਕੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾਣੀ ਤੇ ਆ ਹੀ ਗਿਆ ਹੋਏਗਾ। तो ਚਲੋ ਅੱਜ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਵਾਂ ਚਸਕਾ ਲਵਾਨੇ ਆਂ। चस्का की ये आज है जी beef steak की रेसिपी। ये बड़ी ज़बरदस्त और आसान बनती है। मेरा तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और इन्जॉय करिएगा। चलो फिर वीडियो की जानिब चलते हैं, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ सारे ठीक ठाक होंगे। वन के जी मैंने ले लिया है जी बोनलेस सफ़ेदे का बीफ, ठीक है जी। ये आपने भाई को कहना है सफ़ेदे वाला गोश्त देना आपने, ठीक है। इसकी steak बहुत ज़बरदस्त बनती है। वन के जी वो ले लिया, फ्लैट फ्लैट करके उसके ना मैंने पीसीस खुद कर लिए, तो उन्होंने मोटे पीस किए सन, मैं आप कर लेते छोटे। इस तरह जी फ्लैट कर देना है। और वन टीस्पून मैंने काली मिर्च, वन टीस्पून मैंने ली है दरदरा मिर्च जो कि चिली फ्लेक्स भी होती है, और वन टीस्पून नमक, ठीक हो गया जी। वो तीन मसाले नज़र आ रहे हैं आपको। और ये है जी ओरेगेनो, ये भी वन टीस्पून ही लिया है। इसके बगैर ना मेरा ख्याल है कि steak का ना टेस्ट ही नहीं आता। ओरेगेनो लीव्स ना ये अजवाइन के पत्ते होते हैं, ये लाजमी आपने इसके अंदर ऐड करना है, ठीक है जी। तो इसके अंदर साथ में ऐड करेंगे हम जी सिरका। सिरका आपने लेना है जी पाँच टेबल स्पून, ठीक हो गया जी। इसको ना मसाले में आपने मिक्स कर लेना है ਚੰਗੀ तरह से, घुमा भरा लेना है <laughs> घुमाना ਪਿਆ ਵਾਂ। तो इसमें ना अब हमने क्या करना जी, सारे को ना मसाला लगा लेना, ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਬ ਕੇ ਮਸਾਲਾ ਲਾਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ सोया सॉस, ਇਹ ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਸੀ वैसे, ये मैंने बाद में डाल दिया है। तीन टेबल स्पून इसके डाल दिए। तो इसको मैंने सवा सवूर के ना तो रख दिया फ्रिज में, ठीक है। फ्रिज फ्रिज में नहीं, फ्रीज़र में रख दिया था। मैंने कहा थोड़े ना अच्छी तरह से मैरिनेट हो जाए। ये हैं जी मेरी प्यारी सी सब्ज़ियाँ, और सब्जियों में मैंने ले लिया है ये लौकी है और प्याज है, शिमला मिर्च और गाजर। गाजर आपने ये वाली लेनी है, लाल वाली नहीं, वो ना इसमें अच्छी नहीं लगती। और ये है जी फ्रेश बीन्स, ये आसानी से मिल जाती हैं। वैसे ना पहाड़ां वाली साइड तो बहुत ज़्यादा मिलती ने, लेकिन ना अब शहरों से भी मिल जाती है, क्योंकि ना ये उसी साइड से आती है। जैसा कि मैं पहले भी आपको बताता रहता हूँ कि मुझे कटिंग करना बिल्कुल पसंद भी नहीं है, लेकिन ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਕੀ ਕਰਾਂ। वो ना किसी दूसरे से करवाएं ना, काम वाली से करवा लूँ या अम्मी से करवा लूँ, वो ना कटिंग के ना ਟੋਟੇ ਮੁਖ਼ਤਲਿਫ਼ ਕਿਸਮਾਂ ਦੇ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਸਵਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਮੈਂ ਕਹਿਨਾ नहीं। अच्छा, ये मैंने ना steak में ना लहसुन डाल दिया था वन टेबल स्पून, वो मैंने ना लगाना भूल गया था, तो फिर मैंने निकाल के फ्रिज में से लगा दिया। ये मैंने फ्राइज़ के लिए आलू निकाले हुए थे, ਛੰਨੇ ਦਾ ਠੰਡਾ ਯਖ ਪਾਣੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਪਾ ਦਿੱਤਾ। मैंने कहा फ्राइज़ अच्छे बनेंगे। फ्राइज़ बनाने का ना अच्छा सा ट्रिक आपको साथ साथ बताता हूँ। ये जी मैंने प्रेशर कुकर ले लिया है, दो घंटे इसको मैरिनेट किया हुआ था। इसके अंदर एक गिलास पानी का भर के ना ਮੂੰਹ ਤੀਕਰ ਭਰ ਲੈਣਾ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਡੋਬੇ ਲਾ ਦੇਣੇ ਨੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਅੰਦਰ steak ਨੂੰ, ठीक है, प्रेशर लगा देना। और ये साथ में पालक गोश्त बन रहा है, मैं नहीं ਸੀ बनाया, ये जी घर वालों ने बनाया पालक गोश्त। ये भी बन रहा था कि पता नहीं बना पड़ा था। अभी इसको ना बना के ना रख दिया था बाउल वगैरह में डाल के ना तो रखना था। ਮੈਂ ਕਿਹਾ वो भी ਵਹਾ ਦੇਣਾ। वो मैंने प्रेशर लगा दिया है आधे घंटे के लिए, पूरे आधे घंटे के लिए। आधे घंटे से ज़्यादा कर सकते हैं, कम नहीं। ये देखें जी, प्याज भी काट लिए हैं, हरी मिर्चें इस तरह से काट ली हैं। सारी सब्जियां काट के मैंने धो के साइड पे रख दी हैं सजा सजू के, ठीक है। तो जी ये लें, प्रेशर कुकर का मैंने जो है ना चूल्हा मैं बंद कर ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਉੱਤੋਂ ਸੀਟੀ ਬੋਲਣ ਲੱਗ ਪਈ ਹੈ, ਸੀਟੀ ਤੇ ਸੀਟੀ ਵੱਜੀ। अच्छा जी, गाना याद आ ਗਿਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ। ये जी इसके अंदर पानी नज़र आ रहा है, पानी आपने ਸੁੱਟਣਾ नहीं है, उसकी हम बनाएंगे मज़ेदार जी सॉस। मैंने प्रेशर कुकर को ना ਚੰਗੀ तरह से ਧੋ ਧੂ ਲਿਆ। ਧੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਨਾ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਪਾ ਲੈਣੀਆਂ ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿੰਨਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿੰਨਾ ਨਮਕ ਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿੰਨੀ ਕਾਲੀ ਮਿਰਚ, मतलब कि हाफ हाफ टी स्पून का ना चौथाई हिस्सा कह लें आप, हाफ नहीं चौथाई हिस्सा। और थोड़ा सा देसी घी डाला है हाफ टेबल स्पून, उससे बड़ी ज़बरदस्त मज़ेदार सी खुशबू आती है देसी घी से। ऑयल भी डाल सकते हैं, वन टेबल स्पून डालना, ज़्यादा नहीं। प्रेशर कुकर लगाने लगे हैं इसको हम। इसको ना प्रेशर कुकर आपने तेज़ आंच करके ना प्रेशर कुकर के नीचे सिर्फ़ और सिर्फ तीन से चार मिनट लगाना, ज़्यादा नहीं लगाना। और ये फ्राइज़ आपने बनाने का तरीका ये है, ऑयल को अच्छी तरह से गर्म करें, ऑयल थोड़ा रखें कि वो ज़ाया नहीं करना क्योंकि महंगा ਹੋਇਆ है, हैं बाद ज़ाया हो जाता है ऑयल भी। वैसे हम ऑयल यूज़ करते हैं, घी नहीं यूज़ करते, घी देसी अच्छा रहता है। तो ऊपर मैंने दे दिया इसके ढक्कन फ्राइज़ के। तो इस ਪਾਸੇ आ जाते हैं, <laughs> है वाले ਪਾਸੇ ਵੇਖੋ, पूरे चार मिनट के बाद इसको मैंने खोला, नीचे से थोड़ी थोड़ी लग गई थी क्योंकि चूल्हा तेज़ किया हुआ था, लेकिन वो जली नहीं थी, बड़ा अच्छा कलर आ गया था उसका। ये फ्राइज़ हैं जी, इसका चूल्हा तेज़ रखना है आपने, और तेज़ रखने के बाद ना आपने हल्का कर देना स्टीम में। और जी ये अब हम स्टीम ਉਹਨੂੰ ਛੱਡੋ, ਇਹ मैं सॉस बनाने लगा। अच्छा मैंने शॉर्ट करके वीडियो बनाई है ताकि आप लोगों के लिए आसानी रहे। सॉस के लिए बड़े लोग पूछते हैं, अब ये सॉस सीख लें, ये वाली, ये steak sauce है, ठीक है। तो जी ये मशरूम steak sauce है, ये बना रहे हैं। फ्राई पैन में देखा कि टू टेबल स्पून मैंने ऑयल डाल दिया और उसके अंदर दो टेबल स्पून मैंने मैदा डाला, यानी कि ऑल पर्पस फ्लावर। वो डालने के बाद उसको भून लेना। आंच आपने नीचे से ना दरमियानी सी रखनी है, तेज़ नहीं रखनी, नहीं तो सड़ जाएगा मैदा। तो जी ये वो वाला है ब्रोथ, बीफ यखनी है ये, जो हमने ना स्टीम की थी ना, स्टीम नहीं ਕੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, प्रेशर ਲਾਇਆ ਸੀ ਨਾ ਜਿਹਨੂੰ, <laughs> ये वो है, वो वाला पानी है। उसको ना आपने इसके अंदर डाल के मैदे में, तो इसको ना तेज़ चूल्हे पे बना लेना और बीच में मैंने नमक और काली मिर्च डाल दी है थोड़ी थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं नमक डालना, ज़्यादा हो जाता है। अच्छा ये ना सोया सॉस है, सोया सॉस कौन सा है? ये डार्क सोया सॉस है, जो दूसरा होता है ना सोयाबीन वाला, वो वाला ना उसका टेस्ट और होता है और इसका टेस्ट भी और होता है, इसका कलर भी और होता है। तो आपने ये वाला यूज़ करना है। और बाद में वन टेबल स्पून आपने डाल देनी है इसके अंदर जी चीनी, यानी कि शुगर। शुगर ਪਾਣ ਨਾਲ ना सारा बैलेंस होएगा, ठीक है। इसका जो है ना टेस्ट सारा बैलेंस हो जाएगा, बड़ा अच्छा खट्टा मीठा सा टेस्ट आएगा। और थोड़ी सी सॉस आपने इसके अंदर रखनी है फ्राई पान में, उसमें जी शिमला मिर्च और प्याज डाल देने और हरी मिर्चें, उसको भून के थोड़ा सा दो तीन मिनट, फिर हमने ना अपनी सारी steak जो है ना हमने जो बॉईल की हुई थी, प्रेशर लगाया हुआ था, उसको सारा इसके अंदर डाल के ना तेज़ आंच पे इसको ना पका लेना सिर्फ चार पाँच मिनट, ठीक है। मतलब कि ਰਚ ਮਿਚ ਜਾਵੇ, ਗਿੱਲੀ ਗਿੱਲੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਸੁੱਕੀ ਖਾਣ ਦਾ मज़ा नहीं आता। फिर इसको मैंने ना दम दे दिया था सिर्फ पाँच मिनट के लिए, ठीक है, ताकि वो थोड़े से ना सॉफ्ट हो जाएं प्याज। तो बाकी की जो सॉस है ना वो थोड़ी पतली पतली इसलिए रखी थी क्योंकि ये पड़ी पड़ी ना ये जम जाती है, मतलब कि इसकी में ना थिकनेस ऑटोमेटिकली आ जाती है। तो उम्मीद करता हूँ बड़ी ज़बरदस्त आपको रेसिपी लगी होगी। जो फ्राइज़ है ना वो देखें, वो बड़े ज़बरदस्त बने हैं। स्टीम में पकाए हैं थोड़े ऑयल में, जब उतारने लगे चूल्हा तेज़ कर लें तो ऑयल सारा निकल जाता है उसके अंदर से, फ्राइज़ में से, ठीक है। तो ये बड़े प्यारे हाई सोसाइटी आंटियां की तरह ए प्लेट पूरी सजा लो ਤੁਸੀਂ, हैं। पहले steak रखें, फिर ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਫਰਾਈਜ਼ ਰੱਖੋ ਤੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਵੈਜੀਸ ਰੱਖੋ ਤੇ ਉੱਤੇ ਪਾ ਕੇ ਸੋਸਾਂ ਸੂਸਾਂ ਡੋਲ ਡੂਲ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਕੈਚਅਪ ਵੀ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ये इतनी मज़ेदार बनी थी और ਮੈਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਪਸੀਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਫੁੱਲ ਭਿੱਜ ਗਿਆ ਸੀ, मैं ना फुल पसीने से शराबूर हो गया था। हालांकि ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਬਾਹਰ ਚੱਕਰ ਵੀ ਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਚਲੋ ਹੁਣ ਟੇਸਟ ਕਰਾਨੇ ਆਪਣੇ ਕਜ਼ਨ ਨੂੰ। चलो जी, ये ट्राई करने लगे हैं भाईजान। हाँ जी जी।
मज़ेदार।
अच्छी बनी है, ले आओ फिर मैं टेस्ट करा। चलें जी, भाई ने टेस्ट कर लिया, भाई कह रहे हैं बड़ी अच्छी बनी है। Good bro.
Yes, cook bro.
Cook bro.
Yes.
Thank you. मेरा पसीने से क्या हाल हो गया।
कोई बात नहीं, होता रहता है।
इतना अच्छा खाना खाने के लिए पसीना आना ज़रूरी है। वाह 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 वाह, ਚੱਸ आ गई आज तो। आज सही मेहनत का फल मिला माशाल्लाह। बड़ी ज़बरदस्त बनी है और इजी रेसिपी, आप लोग भी ट्राई करें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़, रब राखा, बाय बाय। <laughs>